Hello and Namaskar Everyone, मैं Dr. Mahima, भारत होमेपति से आज हम बात करेगे Kidney Stone के बारे में कि Kidney Stone से related क्या लक्षन पेशन को महसूस होते है और उसका बचाव क्या हो सकता है तो Kidney Stone से related लक्षन डिपेंड करते हैं कि Kidney Stone कहाँ पर है उसकी location पर डिपेंड करते हैं कि Kidney Stone कहाँ पर हुआ है कि या Kidney Stone किड़नी में है यूरेटर में है ब्लेडर में है तो अगर Kidney Stone यूरेटर में है तो पेशन को बहुत ही ज़ादा extreme pain फील होता है बहुत unbearable ये असाहनीय pain होता है अचानक से दर्ड उठ जाता है और जो इसकी location होगी pain की जब यूरेटर में होता है तो इसको इस flanks में ये side of the back में फील होता है पेशन को तो ये हुआ अगर यूरेटर में stone फसा है तो बहुत extreme pain होगा और back के side में extreme of the back में फील होगा pain अब बताते हैं कि अगर stone kidney में है तो कैसा दर्ड फील होता है अगर stone kidney में फसा हुआ है तो बहुत dull pain फील होता है ये dull pain अगर कोई patient daily activities अपने काम रोजाना के काम कर रहा है तो उसमें बहुत हलका हलका सा दर्ड महसूस होता रहता है और patient rest करता है थोड़ा सा काम रोपता है तो ये pain बंद हो जाता है stop हो जाता है तो ये दो location important है कि अगर वो kidney में है या फिर ureter में है तो आप समझ गए है ureter में होगा तो extreme pain होगा बहुत severe pain होगा अगर kidney में है तो धीरे धीरे धीमा धीमा दर्ड हो आपको महसूस होगा अब बात करते हैं पेशिन को कभी कभाग दर्ड हुआ और उसने इग्नोर कर दिया उसका कोई treatment नहीं लिया तो ये silent stone जो है बहुत ही खतरनाक आपके लिए हो सकता है क्योंकि ये kidney को damage कर सकता है ये धीरे-धीरे kidney को damage करके आपका creatinine level बढ़ा सकता है और further kidney chronic kidney disease में कंवर्ट हो सकती है तो अगर आपको pain feel हो रहा है तो उसको avoid नहीं किज़ेगा अब बात करते है कि क्या ऐसे prevention है कि suppose किसी को kidney stone हो गया है तो ऐसे क्या prevention ये measures एक patient अपना सकता है कि उसको फिर से kidney stone के chances ना हो या फिर अभी भी kidney stone है तो वो ऐसे क्या diet में changes करें कि उसकी तकलीफे कम हो जो पहला एक myth है बहुत common myth है यह है कि बोला जाता है कि अगर किसी को kidney stone हुआ है तो आप beer consume कीजे ये beer consume कीजे का logic सर्फ इतना है कि kidney stone के patient को advise किया जाता है कि आप पानी की quantity बढ़ा दीजे अब अगर patient को हम advise करेगे कि पानी जादा पीचे तो वो एक दो ग्लास पानी पीए के उससे जादा नहीं consume करेगे बट अगर beer उनको advise किया जाता है तो one bottle two bottle एक साथ वो consume कर लेते है तो सिर्फ इतना logic है कि beer consume कीजे कि उससे पानी का content पानी का consumption जादा होगा और beer kidney stone में कोई helpful नहीं होती है alcohol kidney stone में नहीं लेना चाहिए तो ये myth अपने ध्यान आप ध्यान रखे कि beer से beer का kidney stone से कोई relation नहीं है बस इतना relation है कि पानी की मात्रा आपको बढ़ानी है चाहे वो आप किसी beverage की help से बढ़ाए या फिर simple direct पानी पीए second है कि आपको जितनी भी call rings होती है उसको avoid करना है call ring में होता है carbonated oxalate जो carbonated जितनी भी rings है आपको avoid करना है क्योंकि oxalate जो होता है oxalate stone का type होता है तो अगर आप का call rings का consumption करेगे तो वो जो compound है आपकी body में access होगा और stone बढ़ने के chances बढ़ जाएगे तो आपको call rings को avoid करना है third है कि बहुत patient पूछते है कि dietary जो products होते है क्या वो consume कर सकते है क्योंकि यह भी बहुत बड़ा मित है कि kidney stone किसी को हुआ है तो dairy products को consume नहीं करना है dairy products में आते है दूद हो गया, छाच हो गया, दही हो गया तो क्या इन सब को consume कर सकते है तो yes consume कर सकते है calcium level इससे अच्छा होता है calcium की जरुरत हमारी body को होती है बट आप एक amount में consume कीजिए आप सिर्फ आधा liter dairy product ले सकते है because उससे हमारी body की calcium की need है वो भी पूरी होगी absorption कर सकते है but आप आधा liter एक दिन में consume कीजिए थर्ड है कि पेशिंट बोलते है कि बीज वाली सबजीों को avoid करना है तो इसका क्या relation है कि kidney stone में बीज वाली सबजी को avoid करना है तो बीज वाली सबजी से कोई ऐसा relation नहीं होता kidney stone का ये बहुत बड़ा myth है आपको बस ऐसी सबजी को avoid करना है जिसमें calcium और iron का या फिर oxalate का जो amount है वो excess है जैसे कि ऐसी सबजी है पालग हो गया टमाटर हो गया इन सब में oxalate का amount ज़ादा होता है अगर oxalate ज़ादा आपकी बोड़ी में जाएगा तो आपको ज़्यादा तक्रीफे होगी ज़्यादा chances बढ़ जाएगे कि kidney stone recurrent भी हो सकता है या फिर आपकी बोड़ी में kidney stone और बड़ा हो सकता है तो सिर्फ इतना relation है कि आपको वो सबजी को वो सबजी avoid करनी है जिनमे calcium और oxalate का level ज़ादा है और लास्ट है कि क्या आप non wedge खा सकते है तो I would advise कि आप non wedge avoid कीजिए और especially आप red meat को avoid कीजिए same क्योंकि उसमें भी oxalate की मात्रा ज़ादा होती है और वो आपकी kidney stone होने के chances या recurrence बढ़ा देती है तो ये कुछ prevention है जो कि अगर किसी को एक बार kidney stone हो चुका है तो ये prevention हो इंसान accept कर सकता है अपनी body पर अपना सकता है जिससे उसके chances दुबारा kidney stone होने के बच जाए और अगर आपकी body में kidney stone से related कोई भी लक्षन दिख रहे है silent stone के भी कोई लक्षन दिख रहे है कि बहुत बार आपको dull aching pain हो जाता है और आप ignore कर देते हैं risk कर लेते हैं तो उसको ignore नहीं कीज़ेगा अपनी kidney को बचाएए और अगर आपको ऐसे कोई लक्षन दिख रहे है या फिर आप kidney stone से पीडित है तो आप मुझे Dr. Mahima को consult कर सकते है मैं Dr. Mahima और मेरी भारत हमेपती की medical team दन्यावादा